दोस्तों, आप देख रहे हैं technical masti चैनल और इस वीडियो में मैं लेके आया हूं 6000 से कम कीमत में मिलने वाले दो स्मार्टफोन, जिसमें पहला smartphone Samsung Galaxy M01 Core और दूसरा स्मार्टफोन gionee Max। दोनों मोबाइल की unboxing करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर, बात करेंगे दोनों मोबाइल के प्राइस की और देखेंगे कौन सा मोबाइल आपके लिए है सबसे बेस्ट। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए, वीडियो को कर दीजिए लाइक। ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूँ। ये है दोनों स्मार्टफोन। फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। दोनों स्मार्टफोन का साइज का काफी बड़ा डिफरेंट है। M01 core काफी छोटा है gionee Max से। साथ ही आपको gionee Max में ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। M01 core में आपको कोई भी ड्रॉप नॉच डिस्प्ले नहीं दी गई है। दोनों ही मोबाइल में आपको स्क्रैच गार्ड लगे हुए नहीं मिलते हैं। जब भी मोबाइल परचेज करें तो टेम्पर्ड ग्लास उसी टाइम लगा लीजिए। वहीं दोनों मोबाइल के बैक साइड का लुक देखें तो M01 core में आपको बैक साइड में लाइनिंग देखने को मिलती है और इन पर आपको रेजिस्ट मिलते हैं जिस पर ग्रिप अच्छी बनी रहती है और नीचे की साइड आपको मैट फिनिश देखने को मिलती है। यहाँ पर सैमसंग की ब्रांडिंग की गई है और gionee Max का बैक पैनल आपको बिल्कुल प्लेन देखने को मिलता है। इसमें आपको मैट फिनिश मिलती है और कर्वी बैक पैनल दिया गया है। दोनों मोबाइल में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है। वहीं दोनों मोबाइल के कैमरा सेटअप पे नजर डालें, Samsung M01 core में आपको 8 मेगापिक्सल का main camera with LED flash light मिलता है और gionee Max में आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा बुके इफेक्ट कैमरा दिया गया है with LED flash light. Front में आपको दोनों ही स्मार्टफोन में 5 मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा दिए गए हैं। दोनों मोबाइल के राइट साइड में आपको मिल जाती है पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स एक साथ। ऊपर की साइड आपको gionee Max में 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। लेफ्ट साइड पर नजर डालें तो samsung M01 core में आपको सिम ट्रे यहाँ पर मिलती है, जिसमें आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ लगा सकते हैं। और gionee Max में आप इसका कवर ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर आपको दो सिम स्लॉट और एक मेमोरी कार्ड स्लॉट दिया गया है। बैटरी आपको इसमें अलग से इंसर्ट करनी पड़ती है, यानी कि बॉक्स में अलग से आपको बैटरी मिलती है, जबकि samsung M01 core में आपको इनबिल्ट बैटरी मिलती है। दोनों मोबाइल के नीचे की साइड नजर डालें तो samsung M01 core में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और मीडिया स्पीकर सब कुछ बॉटम में एक साथ मिल जाता है। gionee Max में आपको प्राइमरी माइक और चार्जिंग जैक नीचे की साइड दिया गया है। स्पीकर आपको बैक साइड में gionee में यहाँ पर मिलता है। दोनों स्मार्टफोन की पावर को ऑन कर दिया है और ब्राइटनेस दोनों की फुल कर दी है। तो डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में आपको gionee Max में काफी कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। स्क्रीन ब्राइटनेस आपको दोनों स्मार्टफोन में बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। दोनों स्मार्टफोन के यूजर इंटरफेस पर नजर डालें तो स्क्रॉल अप करने पर यहाँ आपको सारी की सारी ऐप्स देखने को मिल जाती है। ज्यादा फालतू प्री इंस्टॉल ऐप नहीं दी गई है, सारी की सारी आपको यूजफुल ऐप दोनों स्मार्टफोन में मिल जाती है।
वहीं बात करें दोनों मोबाइल के डिस्प्ले साइज की तो Samsung M01 core में आपको मिलती है 5.3 इंच की HD plus PLS TFT display और Gionee Max में आपको 6.1 इंच की HD plus IPS LCD मिलती है। एस्पेक्ट रेशो की बात करें तो 18.5:9 का मिलता है आपको सैमसंग में और Gionee में मिलता है 19:9 का aspect ratio. Screen screen resolution 720 into fourteen eighty pixel का आपको सैमसंग में और Gionee में आपको 720 इंटू फिफ्टीन सिक्सटी पिक्सल का स्क्रीन रेजुलेशन दिया गया है। वहीं बात करें दोनों मोबाइल के पिक्सल डेंसिटी की तो यहाँ पर पिक्सल डेंसिटी आपको ज्यादा मिलती है M01 core में, क्योंकि छोटी डिस्प्ले है तो इसमें आपको 311 ppi की पिक्सल डेंसिटी मिलती है और Gionee में आपको 282 ppi की पिक्सल डेंसिटी दी गई है। वहीं बात करें दोनों मोबाइल की हाइट की तो Samsung M01 core की हाइट है 141.7 मिलीमीटर, Gionee Max की हाइट है 148 मिलीमीटर। थिकनेस की बात करें तो 8.6 mm की थिकनेस के साथ M01 core आता है और 10.7 mm की थिकनेस के साथ आता है Gionee Max, यानी कि Gionee Max काफी मोटा है। वहीं बैटरी की बात करें तो यहां पर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है Gionee Max में और M01 core में आपको ओनली 3000 mAh की बैटरी दी गई है। चलिए नजर डालते हैं सेटिंग में। सबसे पहले Samsung M01 core की हम सेटिंग में चले जाते हैं। यहाँ का इंटरफेस हमें कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिसमें सबसे नीचे सिस्टम का ऑप्शन है और इसमें आपको सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। एंड्रॉइड वर्जन आपको इसमें टेन क्यू मिल जाता है। एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल एक जुलाई 2020 का दिया गया है। वहीं इसके स्मार्ट मैनेजर में नजर डालें तो यहाँ पर आपको बैटरी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। स्टोरेज आपको इसमें थर्टी टू जीबी का मिलता है जिसमें से सेवन पॉइंट थ्री जीबी यूज हो चुका है, बाकी हमें फ्री मिल जाता है। वहीं रैम टू जीबी है जिसमें से seven eighty five M B use हो चुकी है, बाकी फ्री है। वहीं बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर प्रोसेसर मिलता है जिसमें आपको चिपसेट मिल जाता है मीडियाटेक M T six seven three nine का। वहीं बात करें Gionee Max की सेटिंग की तो इसमें भी हम सेटिंग में चले जाते हैं। सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है जिसमें सबसे नीचे अबाउट डिवाइस दिया गया है और यहाँ पर आपको फेस आईडी की इंफॉर्मेशन मिल जाती है, साथ ही बैटरी की इंफॉर्मेशन भी आपको सबसे ऊपर दी गई है। और स्क्रॉल डाउन करने पर हमें इसमें देखने को मिलता है 1.6 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर। चिपसेट आपको इसमें यूनी SoC S C nine eight six three A का मिलता है। इसमें भी आपको टू जीबी रैम मिलती है, थर्टी टू जीबी का इंटरनल स्टोरेज जिसमें से ट्वेंटी फाइव जीबी अवेलेबल है यूज करने के लिए और इसमें आप एक्सपेंडेबल मेमोरी को टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक बढ़ा सकते हैं, जबकि M zero one core में आप फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी तक बढ़ा सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में ऑन कर लिया है तो कैमरा क्वालिटी आपको दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छी मिल जाती है, लेकिन ज्यादा कलरफुल कैमरा आपको यहाँ पर Samsung M zero one core का देखने को मिलेगा। वहीं बात करें दोनों मोबाइल के फ्रंट सेल्फी कैमरा की तो फ्रंट सेल्फी कैमरा आपको दोनों ही स्मार्टफोन में नॉर्मल एवरेज कैमरा दिया गया है फाइव फाइव मेगापिक्सल का, लेकिन यहाँ पर भी कलरफुल कैमरा आपको Samsung M zero one core का देखने को मिलता है, लेकिन क्लैरिटी आपको ज्यादा Gionee Max में मिलती है। बाकी सैमसंग की कैमरा में आपको ज़्यादा कोई फीचर्स नहीं मिलते हैं और Gionee Max में आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर मैनुअल है जहाँ पर आप I S O भी सेट कर सकते हैं। फेस ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाता है। मोर में देखें तो यहाँ पर आपको manual brush, panorama, time lapse, slow motion, audio mode, QR scanner और नाइट मोड जैसे ऑप्शन मिल जाते हैं, जो कि आपको सैमसंग के मोबाइल में नहीं दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के प्राइस की। तो सैमसंग M01 core आपको मिलता है छह हजार रुपए में। हालांकि कुछ टाइम पहले यह आपको सात हजार रुपए की कीमत में मिल रहा था, लेकिन अभी प्राइस डाउन है, छह हजार रुपए की कीमत में आपको ये मिल जाएगा। और बात करें gionee max की, तो ये ओनली 5500 यानी साढ़े पांच हजार रुपए की कीमत में आपको मिल रहा है, जिसमें आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिल रही है, 5000 एमएच की दमदार बैटरी के साथ ये मोबाइल आपको मिल जाता है। सैमसंग M01 core में आपको एक सिम इजेक्टर पिन मिलती है बॉक्स में, और साथ ही एक नॉर्मल पुराने जमाने वाला चार्जर दिया गया है, जिसकी आउटपुट रेटिंग 5 वोल्ट 0.7 एम्पियर की मिलती है, यानी कि ये मोबाइल को काफी स्लो चार्ज करेगा। और बात करें gionee max की, तो इसमें आपको 10 वोल्ट का चार्जर दिया गया है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ, और केबल आपको इसमें नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल मिल जाती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी आपको काफी अच्छी मिल जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे दोनों स्मार्टफोन। आप कमेंट बॉक्स में बताइए दोनों मोबाइल में से आपको कौन सा मोबाइल पसंद आया, कौन सा मोबाइल आप परचेस करना चाहोगे। सैमसंग यहाँ पर बात करें सैमसंग की, तो मोबाइल अच्छा है लेकिन प्राइस इसकी काफ़ी ज़्यादा है। पाँच हज़ार रुपये की कीमत में आपको ये स्मार्टफोन मिलता तो काफ़ी अच्छा होता, मैं यही कहूँगा, क्योंकि इसके क्योंकि इस मोबाइल में प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा आती हैं। मैंने जितने मोबाइल सेल किए हैं सभी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आई। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो इसका अपडेट आता है, तो यहाँ पर ये मोबाइल काम नहीं करता है। जब तक मोबाइल को अपडेट ना करें तो ये खुद ही बीच में स्विच ऑफ हो जाता है, या फिर मोबाइल में हीटिंग काफ़ी ज़्यादा आ जाती है। तो प्रॉब्लम इशू इसमें बहुत ज़्यादा है। अगर आप में से कोई इस फोन को यूज़ कर रहा है तो कमेंट बॉक्स में मोबाइल की प्रॉब्लम्स आप बता सकते हैं। वहीं gionee max आपको काफ़ी अच्छा साढ़े पाँच हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाता है। थोड़ा मोटा जरूर है मोबाइल, थोड़ा भारी भी है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। साढ़े पांच हजार रुपए की कीमत में आपको ये मोबाइल काफी अच्छा मिल जाता है। बाकी अपनी अपनी पसंद होती है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें।